Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें, ये वीडियो जो है एक कोलैबोरेशन वीडियो है जहां पर हमने कोलैब किया है IFAS के साथ। IFAS जो है फ्रेंड्स इंडिया के नंबर वन इंस्टीट्यूट्स में से एक है जो आपको प्रोवाइड करते हैं ऑनलाइन एक्सक्लूसिव कोर्स। किस कैटेगरी में? NTA, UGC NET और SET एग्जाम्स की कैटेगरी में। जहां पर फ्रेंड्स ये आपके लिए लाए हैं कंप्लीट पेपर वन, यानी कि जो आपका UGC NET का पेपर वन है उसके लिए 12 घंटे की नॉन स्टॉप मेगा मैराथन इनके YouTube Channel पर। अगर फ्रेंड्स आप UGC NET paper 1 के लिए इस 12 घंटे की क्लास को देखना चाहते हैं तो आप कल यानी कि 11 अक्टूबर सुबह 9 बजे से जो है इस क्लास को लाइव देख सकते हैं इनके YouTube Channel पर। इनके YouTube Channel का लिंक फ्रेंड्स आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और साथ ही साथ इनकी ऐप और वेबसाइट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इन लिंक्स के थ्रू जो है फ्रेंड्स आप इनके YouTube Channel, website और ऐप पर विजिट कर सकते हैं। वापस से फ्रेंड्स हम अपनी वीडियो पर चलते हैं जहां पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारी NTA UGC NET paper 1 October 2022 से रिलेटेड जो mock test series है उसके mock test 99 के बारे में, जहां पर फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम कुछ MCQs को डिस्कस करने वाले हैं और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। और साथ ही साथ फ्रेंड्स अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन स्टूडेंट्स के लिए भी वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, जहां पर आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, who chaired the first committee constituted by the government of India on women's education after independence, यानी कि स्वतंत्रता के बाद महिलाओं की शिक्षा पर भारत सरकार द्वारा गठित पहली समिति की अध्यक्षता किसने की? इनमें से वो की थी ऑप्शन डी dugabai deshmukh ने। dugabai deshmukh ने जो फर्स्ट कमेटी है उसकी अध्यक्षता की थी जिसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है इस कमेटी को गठित किया गया था और किस पर थी ये कमेटी? वुमेन्स एजुकेशन पर। जहां पर फ्रेंड्स dugabai deshmukh ये Indian freedom fighter, lawyer, social worker और पॉलिटिशियन रही हैं और साथ ही साथ ये मेंबर भी रही हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया की और प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया की। कौन? dugabai deshmukh. इसके बाद friends national council of women जिसको इस्टेब्लिश किया गया था 1958 में, जिसकी अध्यक्षता की dugabai deshmukh ने। इसके बाद अगले पॉइंट में इन्होंने मुख्य जो है किस पर फोकस किया? प्रमोट करने पर। किसको प्रमोट करने पर? वुमेन एजुकेशन को कंट्री में। Then इसके बाद नेशनल कमीशन फॉर वुमेन को भी सेटअप किया गया था 1992 में, किसके under? National commission for women act 1990 के अंडर, जहां पर जयंती पटनायक जो है वो फर्स्ट चेयरपर्सन थी नेशनल वुमेन कमीशन की। और फर्स्ट कमीशन जो है कब कॉन्स्टिट्यूट किया गया था? 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट में रेखा शर्मा करंट चेयरपर्सन है किसकी? नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की इंडिया में, और कब से है? 7 अगस्त 2018 से। इसके बाद फ्रेंड्स हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। One of the recommendations made by dash commission was that a percentage of higher salaries for the teachers so that they could get the motivation for teaching, यानी कि किस आयोग द्वारा की गई सिफारिशों में से एक यह थी कि शिक्षकों के लिए उच्च वेतन का प्रतिशत हो ताकि उन्हें शिक्षण के लिए प्रेरणा मिल सके। इनमें से फ्रेंड्स ये रिकमेंडेशन की गई थी ऑप्शन ए radhakrishnan कमीशन द्वारा, जिसे जो है फ्रेंड्स हम यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन 1948 और 1949 के नाम से भी जानते हैं। इस कमीशन ने सिफारिश की थी, रिकमेंड किया था कि जो शिक्षक हैं यानी कि टीचर्स हैं उनकी सैलरीज का परसेंटेज ज़्यादा हो ताकि उनको टीचिंग के लिए मोटिवेशन मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which committee recommended the setup of IITs along the lines of the Massachusetts Institute of Technology in short MIT, यानी कि मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की तर्ज पर किस समिति ने Indian Institute of Technology in short IIT की स्थापना की सिफारिश की। इनमें से वो कमेटी थी option D Nalini Ranjan Sarkar committee. इसने रिकमेंड किया कि सेटअप किया जाना चाहिए आईआईटीज़ को किसकी तर्ज पर, Massachusetts Institute of Technology in short MIT की तर्ज पर। ये किस कमेटी ने रिकमेंड किया था, नलिनी रंजन सरकार कमेटी ने। इसके अलावा फ्रेंड्स हम नलिनी रंजन सरकार के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। नलिनी रंजन सरकार ये एक इंडियन बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट, इकोनॉमिस्ट और पब्लिक लीडर थे। इसके बाद फ्रेंड्स सरकार कमेटी ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया किसके एस्टैब्लिशमेंट में, चार Indian Institutes of Technology in short four IITs के एस्टैब्लिशमेंट में। नेक्स्ट पॉइंट में नलिनी रंजन सरकार ने एक्ट किया वाइस प्रेसिडेंट के रूप में और किसके वाइस प्रेसिडेंट के रूप में, National Council of Education Bengal के रूप में, और इन्होंने कंट्रीब्यूट किया स्प्रेड करने में एजुकेशन को इंडिया में। और ये प्रो चांसलर भी रहे किसके, दिल्ली यूनिवर्सिटी के, किस पीरियड के दौरान 1941 से 1942 तक, और साथ ही साथ किसके प्रो चांसलर रहे, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के। नेक्स्ट पॉइंट में इन्होंने सर्व किया चेयरमैन के रूप में, और किसके चेयरमैन के रूप में, All India Council for Technical Education in short AICTE के चेयरमैन के रूप में, कब, 1946 से 1952 तक। इसके बाद फ्रेंड्स हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which commission has stated that the university degree does not be essential for the administrative services, यानी कि किस आयोग ने कहा कि प्रशासनिक सेवाओं के लिए विश्वविद्यालय की डिग्री आवश्यक नहीं है। ये कहा गया, यानी कि वो कमीशन है ऑप्शन ए radhakrishnan commission. इसके द्वारा कहा गया कि प्रशासनिक सेवाओं के लिए यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए यूनिवर्सिटी की डिग्री आवश्यक नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है in 1948 the Central Advisory Board of India in short CABE decided to set up which two commissions, यानी कि 1948 में भारतीय केंद्रीय सलाहकार बोर्ड ने किन दो आयोगों के गठन का निर्णय लिया। नंबर वन है radhakrishnan commission, नंबर सेकंड है Mudaliar commission, third Kothari commission, fourth पर है हंटर कमीशन। फ्रेंड्स कोड आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनमें से करेक्ट कोड है कोड ए। कोड ए के अकॉर्डिंग क्या है कि number one and second. Number one के अकॉर्डिंग क्या है radhakrishnan commission और सेकंड के अकॉर्डिंग mudaliar commission, यानी कि ये दो वो कमीशन है जिन्हें 1948 में Central Advisory Board of India ने डिसाइड किया था कि सेटअप किया जाना चाहिए दो कमीशंस को, तो ये वो दो कमीशंस हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे थोड़ा radhakrishnan commission के बारे में। इसे जो है यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन 1948-49 के नाम से भी जाना जाता है, जहां पर आफ्टर इंडिपेंडेंस यानी कि आज़ादी के बाद radhakrishnan commission को सेटअप किया गया था।
नवंबर 1948 में रिव्यू करने के लिए, समीक्षा करने के लिए यूनिवर्सिटी एजुकेशन की। इसके बाद radhakrishnan commission को इस्टेब्लिश किया गया था असेस करने के लिए, यानी कि मूल्यांकन करने के लिए कि करंट जो सिचुएशन है किसकी, इंडियन यूनिवर्सिटी एजुकेशन की, उसका मूल्यांकन करने के लिए और सजेशंस देने के लिए उसके इम्प्रूवमेंट्स में। किसके इम्प्रूवमेंट्स में? इंडियन यूनिवर्सिटी एजुकेशन के इम्प्रूवमेंट्स में। नेक्स्ट पॉइंट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनको अपॉइंट किया गया था हेड ऑफ द कमीशन, यानी कि इस कमीशन के हेड थे किस पर? यूनिवर्सिटी एजुकेशन पर। और इसके अलावा कुछ रिकमेंडेशंस की अगर हम बात करें जो कि radhakrishnan commission द्वारा दी गई थी, इनमें से नंबर वन है कि रेज करना पे स्केल को किन के लिए? टीचर्स के लिए, और इस्टेब्लिशमेंट किया जाना चाहिए किसका? यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का। नेक्स्ट पॉइंट है friends, after independence government of India ने अपॉइंट किया था यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन को, किसकी चेयरमैनशिप के अंडर? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की चेयरमैनशिप के अंडर, जो कि स्कॉलर और फॉर्मर वाइस चांसलर भी रहे हैं किसके? बनारस यूनिवर्सिटी के। और इस कमीशन का, यानी कि कौन से कमीशन का? radhakrishnan commission का इनॉग्रेशन किया गया था, उद्घाटन किया गया था, जो उस टाइम के एजुकेशन मिनिस्टर थे भारत के, कौन? मौलाना आज़ाद, उनके द्वारा जो है इनॉग्रेशन किया गया था radhakrishnan commission का। और कब किया गया था? 6 दिसंबर 1948 को। देन इसके बाद इस कमीशन ने सबमिट किया अपनी रिपोर्ट को अगस्त 1949 में, और 10 मेंबर्स थे इस कमीशन में। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स mudaliar commission, यानी कि हमने mudaliar commission के बारे में भी इस क्वेश्चन में बात की थी, तो उसको भी हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले mudaliar commission एक एजुकेशन कमीशन है जिसे सेटअप किया गया था किस एम के साथ? एग्जामिन करने के लिए किस सिस्टम को? सेकेंडरी एजुकेशन के सिस्टम को इंडिया में। और इसे जो है सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। और ये कब आया? 1952 से 1953 में। किसकी चेयरमैनशिप के under? Doctor A Lakshman Swami Mudaliar की चेयरमैनशिप के अंडर। इसके बाद friends doctor A Lakshman Swami Mudaliar जो हैं वो वाइस चांसलर भी थे किसके? मद्रास यूनिवर्सिटी के। नेक्स्ट पॉइंट है अपॉइंटमेंट, यानी कि अगर हम नियुक्ति की बात करें, अपॉइंट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा किसकी रिकमेंडेशन पर? Central advisory board of India की रिकमेंडेशन पर। कब? 23 सितंबर 1952 को। और mudaliar commission ने कब किया सबमिट अपनी रिपोर्ट को? 29 अगस्त 1953 को। और फ्रेंड्स आज के इस वीडियो से रिलेटेड हमारा लास्ट पॉइंट है, इस कमीशन का एम क्या था कि एग्जामिन करना था जो पहले से मौजूद सेकेंडरी एजुकेशन सिस्टम है उसको कंट्री में एग्जामिन करना था, और उद्देश्य था कि सजेस्ट करना है मेजर्स यानी कि उपायों को इम्प्रूव करने के लिए सेकेंडरी एजुकेशन सिस्टम को। तो फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना होगा और टॉप पर सर्च करना होगा चैनल का नाम। चैनल का नाम है keep learning keep growing. Search करने के बाद फ्रेंड्स आपको चैनल शो हो जाएगा, जहां पर फ्रेंड्स आप चैनल के ग्रुप पर क्लिक करके ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आपको वही ग्रुप ज्वाइन करना है जिसके अप्रॉक्सीमेटली 7000 सब्सक्राइबर्स हैं या फिर फॉलोअर्स हैं। वहाँ पर आपको चैनल के हर एक वीडियो की पीडीएफ जो है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा दी जाएगी। नेक्स्ट वीडियो फ्रेंड्स आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी। So thank you friends for watching this video.